बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। चले अगरिए से परने पहुँचे आए, डेरा किया अमराई में, ठौर झंडे की चित ल्याए, ठौर झंडे की चित ल्याए, नदी किलकिला तीर पे। प्राणधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने रामनगर और गढ़े का वृत्तांत सुना, किस तरह से सूरत सिंह जी के माध्यम से दीवान देवकरण जी तक श्री जी की बात पहुंचती है, कैसे देवकरण जी श्री जी से मिलते हैं, उनकी चर्चा सुनकर श्री जी के स्वरूप की पहचान हो जाती है, किस तरह उनके माध्यम से छत्रसाल जी तक श्री जी का संदेश पहुंचता है और लालदास जी, उत्तम उत्तम दास जी, जीवन दास जी, गोविंद दास जी, ये चार सुंदर साथ जाकर के छत्रसाल जी को निजानंद दर्शन और प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान देते हैं और उनके मन में अब श्री जी से मिलने की इच्छा होती है। छत्रसाल जी की तरफ से संदेश पाकर कैसे श्री जी अगरिया से चल करके पन्ना जी पहुंचे हैं, वहां तक का हमने वृत्तांत सुना। अब आगे कहते हैं, नदी किलकिला तीर पे उतरे परमहंस आए। पन्ना जी में किलकिला नदी है जिसको हम पद्मावती भी कहते हैं। पद्मा का अर्थ होता है कमला, जो लक्ष्मी जी का दूसरा नाम है। एक प्रसंग आता है पुराण में, देवी भागवत महापुराण में, कि किसी कारणवश एक बार गंगा और लक्ष्मी जी में विवाद हो गया और दोनों ने एक दूसरे को मृत्युलोक में जाने का श्राप दिया। अब श्राप देने के बाद दोनों दुखी हैं। अमूमन होता यही है, अनायास अकारण ही विवाद होता है, झगड़ा होता है, बाद में पता चलता है कि ये तो इतना बड़ा विषय भी नहीं था जितना हमने बना दिया। तो दोनों दुखी हो गए और अब दोनों को समझाते हुए विष्णु भगवान ने कहा कि आप चिंता मत कीजिए, 28वें कलयुग में स्वयं परब्रह्म भरतखंड में आने वाले हैं और उनके चरण कमल से अथवा उनके चरण रज से आप दोनों की मुक्ति होगी। अब गंगा भी पृथ्वीलोक पर है। जब श्री जी हरिद्वार पहुँचे तो वहाँ श्री जी के चरण रज पड़े गंगा में और अब पन्ना जी पहुँचे हैं किलकिला नदी के किनारे पे। उतरे परमहंस आए। परमहंस किसे कहते हैं? आजकल तो परमहंस एक पद की तरह हो गया है, डिग्री की तरह हो गया है कि कोई भी दे रहा है, कोई भी ले रहा है और कोई भी लगा रहा है। परमहंस एक अवस्था है। जब तक उस अवस्था में कोई व्यक्ति नहीं पहुंच जाता, उसे किसी ट्रस्ट के द्वारा, किसी संस्था के द्वारा परमहंस के पद से सुशोभित नहीं किया जा सकता है। परमहंस की पहचान बताते हुए वाणी कहती है कि परमहंस बिन कौन कहे जिन तजे है तीन शरीर। परमहंस तो उसको कहा जाता है जिन्होंने तीनों शरीर का त्याग कर दिया हो। तीनों शरीर का तात्पर्य क्या है? एक तो है स्थूल शरीर, जिसमें हमारे ये पांच तत्व, पांच ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, अंतस्करण, ये सब मिले हुए हैं। तो पहला स्थूल शरीर है, दूसरा है सूक्ष्म शरीर। सूक्ष्म शरीर में पांच स्थूल भूत हट जाते हैं, पांच तत्व हट जाते हैं, इंद्रियां रहती है, लेकिन ये जो इंद्रियां हमें दिख रही है ये नहीं, जिनको ये हम नासिका इंद्रिय समझते हैं, कर्ण इंद्रिय समझते हैं, ये वास्तव में इंद्रियों के केवल गोलक हैं। जैसे ये नाक काट भी दी जाए तब भी हम सांस तो ले सकते हैं ना, छिद्र तो अलग ही है वैसे। तो जो सुनने की, सूंघने की, देखने की, स्पर्श करने की जो शक्ति है वे इंद्रियां हैं।
तो सूक्ष्म अवस्था में पांच तत्व समाप्त हो जाते हैं। कारण अवस्था में इंद्रियां भी हट जाती हैं, ज्ञानेंद्रियां कर्मेंद्रियां सब हट जाती हैं, केवल अंतस्करण तथा जीव रहता है। और जिसने तीनों शरीर को छोड़ दिया है, अर्थात जो तीनों शरीर के भाव से ऊपर उठ गया है, उसको परमहंस कहा जाता है। इसका तात्पर्य ये है कि वह अंतस्करण की अवस्था से भी ऊपर उठ चुका है, अर्थात जब वह अपने जीव की शुद्ध अवस्था तक पहुंच जाता है उसे परमहंस कहा जाता है। ये एक अवस्था है। अभी कुछ दिनों पहले हमने हरिद्वार के शास्त्रार्थ में योग दर्शन के विषय को सुना समझा, जिसमें हमने दो प्रकार की समाधियों का वर्णन सुना था, एक संप्रज्ञात समाधि और एक असंप्रज्ञात समाधि। संप्रज्ञात समाधि की अवस्था तक भी कोई व्यक्ति परमहंस नहीं कहलाता, क्योंकि उसमें कहीं न कहीं अंतस्करण जुड़े होते हैं, स्वयं के चित्त का आभास हो रहा होता है। अंतस्करण के चार भाग है ना, मन, चित्त, बुद्धि और अहंकार। पर असंप्रज्ञात समाधि की अवस्था में अंतस्करण का भी आभास नहीं रहता है, वह ब्रह्म में पूरी तरह से लीन हो जाता है, ब्रह्म और उसमें दो का आभास नहीं रहता है। उस अवस्था को असंप्रज्ञात समाधि की अवस्था कहा जाता है और जो ब्रह्म सृष्टि उस अवस्था तक पहुंचती है उसे परमहंस कहा जाता है। इसका भाव ये हुआ कि जिसके अंदर भी परमधाम की ब्रह्म सृष्टि है वही परमहंस अवस्था तक पहुंच सकता है। लेकिन इसका दूसरा पक्ष भी ये है कि तारतम्य ज्ञान लेते ही हम अपने आप को परमहंस नहीं कह सकते, क्योंकि तारतम्य तो बिहारी जी तक भी पहुंचा था। जब से श्री देवचंद्र जी के हृदय धाम में राज्य विराजमान हुए, देवचंद्र जी के तन से तारतम्य के पहली चौपाई उतरी, उस दिन से लेकर के आज तक लाखों लोगों को तारतम्य ज्ञान मिल चुका है। दावा तो सभी लेते होंगे। जिस तरह से ये चौपाई है कि ना जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए, कोई भी ब्रह्म सृष्टि हो सकती है ना। पर इसका दूसरा भाव यह है कि कोई भी हो सकता है, हर कोई नहीं हो सकता है।
और दूसरी बात कि जो स्वयं परमहंस अवस्था तक पहुंचे हैं वे कभी भी अपने आप को परमहंस नहीं कहलाते। समाज उनकी रहनी को, उनकी अवस्था को देख करके परमहंस कहता है। इसलिए हमें से किसी को भी ये भ्रम नहीं पाल लेना चाहिए कि हम अपने नाम के आगे परमहंस लगा दें या फिर किसी संस्था के कुछ ट्रस्ट को, ट्रस्टीगणों को, या फिर अपने अधीन में रहे कुछ सुंदर साथ को कह करके बहला फुसला करके कहलवाना शुरू करे कि फलाना तो परमहंस हो गए। कहलाएंगे तो आपका व्यक्तिगत अधिकार है, आप कुछ भी कहलाएं। वैसे तो जगत गुरु 108, 1008, 1,00,008 परमहंस कुछ भी कहलाएं, आप चाहें तो राज्य भी कहलवा सकते हैं, पर आपकी अंतरात्मा जानती है कि आपकी अवस्था क्या है। बस मैं केवल इतना ही कहना चाहता हूं कि इस तरह से गुनहगार ना बने। तो एक बात हमने स्पष्ट रूप से समझा कि परमहंस किसे कहा जाता है। वे परमहंस ब्रह्म सृष्टियां वहां पहुंची हैं किलकिला नदी के तीर पे। उनके साथ में 1500 ईश्वरीय सृष्टि भी है और बाकी के 3000 के लगभग जीव सृष्टि भी है। और वैसे सभी सुंदर साथ हैं। और उनमें सिरदार कौन है? तिनमें सिरदार अक्षरातीत, देख अपना ठौर सुख पाए। ब्रह्म सृष्टियों के सिरदार हैं अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी। और उन्होंने जब पन्ना जी को देखा तो अपना ठौर अर्थात अपना केंद्र, अपना स्थान उसे मान करके उनके हृदय में प्रसन्नता हुई उस स्थान को देख करके। अब जब श्री जी सहित सुंदर साथ को वहां पहुंचे हुए देखा, 5000 की जमात जब चलती है तब तभी पता चल जाता है। तो वहां के स्थानीय जो लोग थे जिनको गौड़ कहा गया है, आदिवासी भी कहा जाता है। वैसे तो ये जो शब्द है आदिवासी, ये कहीं ना कहीं राजनैतिक शब्द है। आदि का मतलब क्या होता है? प्रारंभ से, जो प्रारंभ से ही रह रहा हो। प्रारंभ में कोई जाति तो थी नहीं, जन्म के आधार पर न होकर के कर्म के आधार पर वर्ण व्यवस्था थी। अंग्रेज जब से आए उन्होंने विभेद पैदा करने के लिए लोगों को टुकड़ों में बांटना शुरू किया, जैसा कि उनका नारा था डिवाइड एंड रूल, विभाजन करो और शासन करो। इसीलिए उन्होंने संप्रदायों के नाम पर, देवी देवताओं के नाम पर जितना अधिक हो सके, बंटा हुआ तो पहले थोड़ा थोड़ा था ही, उन्होंने और अधिक बांटना शुरू किया। वैसे कोई आदिवासी नहीं है, सभी मनुष्य हैं, मानव मात्र एक है।
हाँ, कर्म के आधार पर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, दस्यु, राक्षस, निषाद ऐसे ऐसे वर्ण हैं। तो यहाँ जो गौण लोग थे, जो पन्ना जी के आसपास के वनों में रहा करते थे, उन्होंने सोचा कि इतने सारे साधु हैं, नदी के किनारे पर ठहरे हुए हैं, उनमें से किसी को जानकारी न हो और यदि उस नदी का जल पी लिया तो ये लोग मारे जाएंगे। ऐसा सोचकर वहां से भागे भागे आए और कहने लगे, कहते सबने आए दर्शन करे, कही सुनो सब साध, या नदी को जल न पीजियो, या के पिए जाए प्राण व्याध। उन वनवासियों ने कहा कि ये साधुओं, आप इस नदी का जल मत पीजिए, क्योंकि यह जल विषैला है, जहरीला है। कोई भी इस नदी के जल को पीता है तो वह मर जाता है। अब सुंदर साथ तो श्री जी के स्वरूप की पूर्ण पहचान किए हुए हैं। उन्हें पता है कि यही अक्षरातीत जब ब्रज में कृष्ण जी के रूप में थे, उन्होंने किस तरह से यमुना जी में कालिय नाग के द्वारा, विष के द्वारा प्रभावित यमुना जी को विष रहित किया था। तो सुंदर साथ ने क्या किया, तब सब साथ ने मिलके धोयो चरण अंगूठा राज, डारियो चरणामृत नदी में पीछे नहायो सकल समाज। सब सुंदर साथ ने मिलकर श्री जी के चरण के अंगूठे को धोया और उस चरणामृत को किलकिला नदी में डाल दिया और फिर उसके बाद सब सुंदर साथ ने उसी नदी में स्नान भी किया, उसी नदी का जल भी पिया और किसी को कुछ भी नहीं हुआ। जिस प्रकार ब्रज में श्री कृष्ण जी के द्वारा एक चमत्कारी लीला हुई थी, जागनी के ब्रह्मांड में वही राज्य जो कृष्ण जी के तन में विराजमान थे, अब महामती जी के हृदय धाम में विराजमान है, वही प्राणनाथ जी हैं। आज पूरा समाज शाम की सेवा पूजा में गायन तो करता है कि प्राणनाथ मन भाए आली मोहे प्राणनाथ मन भाए, विंध्याचल पर्वत के ऊपर सुंदर धाम सुहाए। और उसी में ये भी चौपाई है कि विष की नदियां अमृत कीन्हो सुख सबन पहुंचाए। तो विष की नदी को अमृतमय करने वाले वही हैं। अब इतना सुंदर साथ प्रतिदिन गायन करने के बाद भी यदि प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान नहीं कर पाते और संत कवि महापुरुष के रूप में ही प्रस्तुत करते, तो फिर ये सुंदर साथ का दुर्भाग्य है।
अब वहां से श्री जी ने महाराजा छत्रसाल जी को संदेशा पहुंचाया। जिस समय श्री जी किलकिला नदी के किनार पर अमराई घाट पे पहुंचे हैं, उस समय महाराजा छत्रसाल जी मऊ में थे। मऊ पन्ना जी से जहां तक मेरा विचार है लगभग 80-90 किलोमीटर की दूरी पर है। तो वहां संदेश पहुंचाया तो महाराजा छत्रसाल जी ने कहलवाया कि अभी ऐसा कार्य, ऐसा कार्य आ पड़ा है, ऐसी अवस्था हो गई है मेरी कि मैं यहाँ से पन्ना जी नहीं आ सकता हूँ। मैं श्री जी से प्रार्थना करता हूँ कि यदि हो सकता है तो वयोवृद्ध और महिला सुंदर साथ को तथा बच्चों को छोड़कर कुछ युवा सुंदर साथ के साथ आप स्वयं मऊ में पधारें, ताकि मेरे मन में जो दर्शन की अभिलाषा है वह भी पूरी हो। क्योंकि कहीं न कहीं औरंगजेब के कोई न कोई सेनापति किसी न किसी समय में छत्रसाल जी के ऊपर आक्रमण करते ही रहते थे। यह समय ऐसा था जब औरंगजेब का एक सेनापति था जिसका नाम था अफगान खां। अफगान खां आक्रमण करने वाला था, गुप्तचरों के माध्यम से सूचना मिल चुकी थी, इसलिए उनका वहां से निकलना संभव नहीं था। इसलिए उन्होंने खबर पहुंचाई तो श्री जी साहेब, बाईजीराज जी और अन्य महिला सुंदर साथ तथा वृद्धों को वहीं पर छोड़कर कुछ युवा वर्ग के सुंदर साथ के साथ मऊ साहनिया पहुंचे, जहां तिदुन्नी दरवाजा नामक स्थान था। वहां पर श्री जी ने अपना डेरा डाला और उसी स्थान पर महाराजा छत्रसाल जी ने वेश बदल कर श्री जी का दूर से ही दर्शन किया। पहली बार तो ऐसे दर्शन किया कि किसी को भी पता ही नहीं चला, और अब दूसरी बार पुनः वेश बदला है। कैसा वेश रखा? शिकारी का। वेश बदलने के दो कारण हैं प्रमुख। पहला, क्योंकि राजनीति में हमेशा बच कर के रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए, किसी के ऊपर भी आंख मूंद करके भरोसा नहीं करना चाहिए, ये राजनीति का कथन है। छत्रसाल जी को ज्ञान दृष्टि से तो श्री जी के स्वरूप की पहचान हो चुकी है, पर अब तक कभी मिले नहीं थे। तो एक कारण यह भी था कि पता नहीं, ये भी तो हो सकता है ना कि बहुत सारे लोगों को पता चला था कि छत्रसाल जी अपने गले में एक लॉकेट या एक चिन्ह जो था विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक के स्वरूप का, वो हमेशा पहना करते थे माले के रूप में, उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। तो ये भी हो सकता था कि किसी ने उनकी इस कमजोरी का लाभ उठा करके किसी को विजयाभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के रूप में प्रस्तुत किया हो और ये किसी न किसी रूप में चाल हो। और दूसरा कि भले ही ये चाल न होती, पर औरंगजेब के ऊपर भी विश्वास नहीं था कि कहीं ना कहीं यदि औरंगजेब के गुप्तचर या औरंगजेब के सैनिक घात लगा करके बैठे होते और छत्रसाल जी को अपने वास्तविक स्वरूप में देख करके पहचानते तो कुछ भी हो सकता था। इसलिए उन्होंने एक शिकारी का वेश बदला और सभी सुंदर साथ के बीच में राज्य एक स्थान पर बैठे हुए थे, विराजमान थे, चर्चा कर रहे थे। महाराजा छत्रसाल जी वहां जाकर के खड़े हो गए। अब जितने सुंदर साथ यहाँ पर उपस्थित हैं, नारियल फोड़ने के लिए तो तैयार ही होंगे, क्योंकि वो चौपाई आने वाली है। मानसिक रूप से आप तैयार हैं। बस मैं केवल इतना बताना चाहता हूं कि हम सुंदर साथ नारियल तो फोड़ते हैं, पर हमें पता नहीं है कि नारियल फोड़ने का कारण क्या है। देखिए, हिंदू धर्म में दो फल का बहुत अधिक महत्व है, सबसे अधिक पवित्र माना जाता है, एक नारियल को और दूसरा केले को। इसका कारण क्या है? जैसे सेब है, सेब के बीज को कोई चिड़िया खा सकती है, निगल सकती है, और ऐसा भी हो सकता है कि उस चिड़िया की विष्ठा में वो सेब का बीज वैसे का वैसा ही साबुत निकले और उसमें से सेब का पौधा उत्पन्न हो जाए। ऐसा लगभग लगभग किसी भी फल के साथ हो सकता है, पर नारियल और केले के साथ नहीं हो सकता, क्योंकि केले का बीज उसके फल में नहीं होता है। ऐसा नहीं होगा कि केला कोई भी जानवर या कोई भी पक्षी केले के फल को खाए और उसकी विष्ठा से केले का पौधा उत्पन्न हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। और नारियल को तो कोई खा भी नहीं सकता, ऐसे साबुत है ना। नारियल को भी यदि तैयार करना हो, नारियल का पौधा, तो पूरा नारियल ही गाड़ना पड़ता है, ठीक है। और केले का भी इसी प्रकार से होता है कि केले को यदि हम केले को गाड़ करके उसमें से पौधा तैयार नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये दो फल ऐसे हैं जिसमें इस तरह की बाह्य अशुद्धि नहीं रहती है, इसलिए उन दो फलों का महत्व है। अब केले को तो हम फोड़ नहीं सकते, इसलिए नारियल फोड़ते हैं। दूसरा, नारियल फोड़ने का एक कारण और है, पवित्रता तो है ही इस दृष्टि से जैसे मैंने कहा। दूसरा यह कि नारियल कहीं ना कहीं महापुरुष के हृदय को दिखाता है। महापुरुष कैसे होते हैं? सामान्य रूप में अधिकतर महापुरुष बाहरी तौर पर अनुशासनात्मक रूप से कठोर होते हैं, लेकिन अंदर से कोमल। उनके हृदय में जैसे नारियल के अंदर पानी भरा होता है, मधुर रस भरा होता है, वैसे उनका हृदय भी प्रेम के माधुर्यता से भरा होता है। इसलिए ऐसे मिलन के प्रसंग में नारियल को फोड़ने का प्रचलन है। ये दो कारण जो मुझे समझ में आए, मैंने आपको बताया। हो सकता है कि इसके अलावा भी कोई परंपरागत कारण हो जो आपको पता हो तो मुझे बता दीजिएगा कभी। तो अभी अभी के लिए सुंदर साथ अपने अपने हिसाब से तैयार हो जाएं, हम प्रसंग आगे बढ़ा रहे हैं। अब कह रहे हैं, तहां जाए ठाड़े भये तरह मूढ़ की ल्याए। अब सुनते रहिएगा, बिना आवाज किए उठ करके अपने अपने जगह पर चले जाइएगा। महाराजा छत्रसाल जी गए, सब सुंदर साथ के पीछे जाकर के एक सीधे साधे व्यक्ति की तरह, अनपढ़ व्यक्ति की तरह खड़े हो गए। तहां जाए ठाड़े भये तरह मूढ़ की ल्याए, कही बाबा जू राम राम, बाबा बैठो इत आए, बाबा बैठो इत आए। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, सदगुरु महाराज की। महाराजा छत्रसाल जी सब सुंदर साथ के पीछे जाकर के खड़े हो जाते हैं और दूर से कह देते हैं, बाबाजू राम राम। श्री जी ने भी अब प्रत्युत्तर दिया कि बाबा आकर के बैठो, बाबा बैठो इत आए, तुम आओ और आकर के बैठो। महाराजा छत्रसाल जी जिस बिछौने पर सुंदर साथ बैठे थे उसमें सबसे पीछे एक कोने में आके बैठ गए, बहुत किनारे पर। श्री जी ने कहा, बाबा और आगे आओ, मेरे पास में आके बैठो। वहां से उठे, थोड़ा आगे सर के और वहीं पर बैठ गए।
श्री जी कहते हैं कि अरे मेरे पास आओ, इतने दूर क्यों हो, अब तो तुम मेरे फंदे में पड़ चुके हो। अब जैसे ही ये बात सुनी, एक होता है ना इंस्टिंक्ट बोलते हैं, क्योंकि बचपन से लेकर के अब तक जैसी परिस्थिति में महाराजा छत्रसाल जी का पालन पोषण हुआ है, न केवल पालन पोषण बल्कि जन्म भी ऐसी परिस्थिति में हुआ है कि फंसने की बात सुनते ही वही योद्धा वाले छत्रसाल जागृत हो गए। उनको लगा कि जो मेरी आशंका थी वो सही तो नहीं निकली, और उन्होंने तुरंत कह दिया कि संपूर्ण ब्रह्मांड में ऐसा कोई नहीं है जो हम पर फंदा डाल सके, एकमात्र बुद्ध जी हैं, विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप, जो मुझ पर फंदा डाल सकते हैं, उनके अलावा और ऐसा कोई नहीं। हम केवल उनके सेवक हैं जिनकी निशानी के रूप में हम पिछले बारह वर्ष से उनकी मुद्रा लिए घूम रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा कि महाराजा छत्रसाल जी किन परिस्थितियों में पले बढ़े, मुझे लगता है कि हम सबको थोड़ा सा इतिहास जान लेना चाहिए। औरंगजेब जब दारा शिकोह के विरुद्ध युद्ध कर रहा था, क्योंकि उस समय की तो राजनीति वैसी ही थी, महाराजा छत्रसाल जी के माता-पिता सारंधा और चंपत राय, इन्होंने उस समय में औरंगजेब के पक्ष से युद्ध किया था। लेकिन कुछ समय के बाद में, क्योंकि औरंगजेब तो सबको खतरे के रूप में ही देखता था, जिस वीरता के साथ में सारंधा और चंपत राय ने औरंगजेब का साथ दिया था, उसके मन में कहीं ना कहीं खटक रहा था कि ये बाद में मेरे लिए खतरा बन सकते हैं। और औरंगजेब की ये नीयत थी, ये आदत थी कि जिसको भी वो खतरा समझता था उसको रास्ते से हटा देता था। तो वो कहीं ना कहीं बहाना ढूंढ रहा था। उनको एक बहाना भी मिला, औरंगजेब को ये बहाना मिला चंपत राय और सारंधा से युद्ध करने का या लड़ने का, कि किसी युद्ध में एक बार ऐसी घटना हुई थी कि जो विरोधी दल के राजा थे उनके साथ युद्ध में चंपत राय ने विरोधी पक्ष के किसी मुख्य योद्धा को मार दिया था और उनके पास एक बहुत ही अच्छा दिखने वाला घोड़ा था, अच्छी नस्ल का। उस घोड़े को अपने पास ही रख लिया था। औरंगजेब ने केवल इसी चीज को बहाना बना लिया कि तुमने मुझसे पूछे बिना वो घोड़ा कैसे रख लिया, वो घोड़ा तो मुझे चाहिए। और इस तरह से जानबूझ करके बोला ताकि अपमानित हो और ये स्वयं ही विद्रोह करें। तो औरंगजेब ने ऐसी परिस्थिति पैदा की कि विरोध करें और वहां से सारंधा और चंपत राय ने औरंगजेब का विरोध करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे करके ये विद्रोह वहां तक फैला कि इन दोनों ने ये मन में ठान लिया कि बुंदेलखंड को मुगलों की अधीनता से मुक्त करना है। लेकिन औरंगजेब ने अपने सैनिकों को चंपत राय और सारंधा के पीछे लगा दिया था। अब इनके पास कोई बहुत बड़ी तो सेना थी नहीं। औरंगजेब की अवस्था एक समय ऐसी थी कि उसके पास लगभग पांच लाख सैनिक थे। पांच लाख सैनिक कम नहीं होते। सोचिए कि छत्रसाल जी जो अभी श्री जी से मिले हैं, उनकी अवस्था एक बार ऐसी आती है कि उनके पास केवल बाईस लोगों की टुकड़ी रहती है। तो चंपत राय और सारंधा के पास क्या ही होगी। तो छापामार तरीके से युद्ध करते हुए अलग-अलग जगह पे छिपते हैं, छापामार युद्ध करते हैं, कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा औरंगजेब के सैनिकों को नुकसान पहुंचाया जाए, पर समाप्त करना तो लगभग असंभव सा था। और वैसे भी औरंगजेब के सैनिक या स्वयं औरंगजेब को तो कूटनीति में छिप करके वार करने में, धोखा देने में तो ये सब माहिर ही थे। इसीलिए चंपत राय और सारंधा बहुत लंबे समय तक युद्ध नहीं कर पाए। और दूसरी बात, हमारे देश में वैसे तो बहुत बड़े-बड़े वीर योद्धा हुए, ये हमारा सौभाग्य है, पर इसके साथ-साथ में दुर्भाग्य भी है कि जितने योद्धा हमारे राष्ट्र की भूमि ने नहीं दिए, उतने ही गद्दार भी दिए, उतने ही धोखेबाज भी दिए। तो किसी के, किसी नज़दीकी के धोखे के कारण ही चंपत राय और सारंधा की भी मृत्यु हो जाती है। उससे पहले एक और घटना हुई थी कि चंपत राय और सारंधा के, कहा जाता है कि कुछ इतिहासकारों का ये मत है कि उनके एक बेटे थे जिनका नाम था सारीवाहन।
सारीवाहन नाम के बेटे थे, वह भी एक योद्धा प्रवृत्ति के, अपने माता-पिता के साथ में मिलकर के युद्ध करते थे। लेकिन जिस समय औरंगजेब के सैनिकों ने इन्हें घेरा, ऐसे समय में घेरा जिस समय में जिस समय सारीवाहन स्नान कर रहे थे तालाब में। अब स्नान करते समय कोई तलवार लेकर के तो नहीं नहाता है, ऐसे समय में घेर करके उनको हथियारों से रहित करके सारीवाहन को मारा था। अब आज के समाज में भी आप देखते हैं कि यदि माता-पिता जीवित हैं और उनके सामने उनकी संतान की मृत्यु हो जाती है किसी भी कारण से, तो उन्हें बड़ा दुख होता है। और जिनका पुत्र योद्धा हो और जिनको अपने पुत्र से उम्मीद हो, वैसे तो हर माता-पिता को रहती है, तो उनको दुख होना स्वाभाविक ही है। जब विशेष रूप से माता उस समय बहुत दुखी थी, उनके सपने में एक बार कहा जाता है कि सारीवाहन आए और उन्होंने कहा कि माता आप चिंता मत कीजिए, मैं पुनः आप ही के गर्भ से जन्म लूंगा। और परंपरागत रूप से ये मान्यता चली आई है, कहते हैं कि सारीवाहन के अंदर जो जीव था उसी जीव ने छत्रसाल जी के रूप में पुनः जन्म लिया था। और आगे की घटना जैसा कि मैंने आपको वर्णन किया, सारंधा और चंपत राय की जिस समय मृत्यु हो जाती है उस समय छत्रसाल जी बहुत छोटे थे। किसी तरह से चंपत राय जी के जो कुछ विश्वस्त सैनिक थे वे छत्रसाल जी को बचा करके वहां से ले जाते हैं और फिर उनका पालन पोषण करते हैं धीरे धीरे, क्योंकि उनका भी जीवन, उनका बाल्यकाल भी कहीं ना कहीं वनवासियों के बीच में ही बीतता है। धीरे धीरे करके वो बड़े होते हैं। कुछ उस समय के जो प्रमुख लोग थे, विश्वसनीय लोग थे, उनसे युद्ध कला इत्यादि सीखते हैं। और कुछ समय के बाद धीरे धीरे करके बुंदेलखंड के कुछ लोगों को इकट्ठा करना शुरू करते हैं, तैयार करना शुरू करते हैं और आसपास के छोटे-छोटे राज्यों में वो आक्रमण करते हैं। पहले तो औरंगजेब के जो सैनिक थे उनको छापामार तरीके से युद्ध करके उनसे लूटते थे और फिर उस लूटे गए धन से सैनिकों को तैयार करते थे। ऐसे धीरे-धीरे करके छत्रसाल जी ने अपनी सेना बनानी और बढ़ानी शुरू की।
पद्मावतीपुरी धाम पन्ना से एक साहित्य प्रकाशित हुई है, उसका नाम है युग प्रवर्तक महाराजा छत्रसाल। इसमें छत्रसाल जी के लगभग लगभग संपूर्ण जीवन वृत्तांत का वर्णन है। कहा जाता है कि छत्रसाल जी ने अपने पूरे जीवन में छोटे और बड़े मिलाकर के कुल दो सौ बावन युद्ध किए थे, जिसमें बावन बड़े युद्ध थे, लेकिन किसी भी युद्ध में उनकी पराजय नहीं हुई, उनकी हार नहीं हुई। अब इस तरह से धीरे धीरे करके छत्रसाल जी इस मुकाम पर पहुंचे हैं और अब ये अवस्था आई है कि श्री जी से उनकी भेंट होती है। अब तक भी वो महाराज नहीं है, उनके ही कुछ लोग उनको राजा के रूप में मानते हैं, जानते हैं, वरना उस समय ये मान्यता प्राप्त नहीं थी कि दूसरे लोगों ने भी मान लिया हो कि महाराज। हाँ, जब श्री जी की कृपा हुई उन पर, जब श्री जी का वरस, वरद हस्त उनके ऊपर हुआ, उसके बाद वह आर्थिक रूप से भी मजबूत हुए, सांगठनिक रूप से भी मजबूत हुए और उनके राज्य का विस्तार भी हुआ और श्री जी के आशीर्वाद से श्री जी ने ही उन्हें महाराजा की उपाधि दी थी। अब श्री जी से मुलाकात करके अपने महल में गए और महल में जाकर के अभी जो घटना हुई थी श्री जी के साथ मिलन की, वो घटना जाकर के सुनाई। कहते हैं, अंदर जाए के एक ही जिन्हें करना होए दीदार, सो सब ही कीजियो आया परवरदिगार। कौन आया है? साक्षात परब्रह्म अक्षरातीत आए हैं, जिनको भी उनका दर्शन करना है वह जाकर के कर लें। ये छत्रसाल जी की पहचान है। उस समय में रानी देवकुंवरी जी मऊ में थी। वैसे छत्रसाल जी की तीन रानियां हैं, एक सुशीला है, एक देवकुंवरी है और एक ले एक है कमलावती जी। ये तीन रानियां प्रमुख हैं। इनके अलावा बावन स्त्रियां और भी थीं, पर जिनके साथ में विधिवत विवाह नहीं हुआ था। हाँ, उस समय जो मुस्लिम आक्रांता थे वे कई बार हिंदू लड़कियों का अपहरण करके जबरन लेके जाते थे, तो महाराजा छत्रसाल जी ने उन सभी स्त्रियों की रक्षा की थी, बावन स्त्रियों की रक्षा की थी। और उन स्त्रियों ने कहा कि आपने हमारी रक्षा की है तो हम हृदय से आप ही को पति के रूप में मानते हैं और हम किसी से विवाह नहीं करेंगे। जो पति शब्द होता है, पति शब्द त्रा धातु से बना है, पात्राणे धातु से। पाही मतलब रक्षा करना होता है, तो पति का अर्थ होता है रक्षा करने वाला। चूंकि महाराजा छत्रसाल जी ने रक्षा की थी, तो उन बावन लड़कियों ने भी ये स्वीकार किया कि हम और किसी से विवाह नहीं करेंगे। महाराजा छत्रसाल जी ने एक राजा का कर्तव्य निभाते हुए उनके लिए भी एक स्थान पर मऊ के तरफ ही कमलावती तालाब कहा जाता है, उसके पास में बावन छोटे छोटे महल बनवा दिए उन सभी के लिए। हाँ, उनकी जो वास्तविक रानियां थी, ये तीन रानियां थी, सुशीला जी, देवकुंवरी जी और कमलावती जी। उनमें से देवकुंवरी जी महू में थी। उन्होंने जब महाराजा छत्रसाल जी के मुख से ये बात सुनी तो वेश बदल करके, ब्राह्मणी स्त्री का वेश बदल करके, क्योंकि राजनीति में खतरा केवल राजा को थोड़ी होता है, पूरे परिवार को खतरा रहता है, इसलिए उन्होंने भी ब्राह्मणियों के बीच में वेश बदला और जाकर के श्री जी साहब का दर्शन किया। जब पूर्ण विश्वास हो गया, उसके बाद फिर अपने वास्तविक वेश में आकर के सेना के साथ जाकर के दर्शन किया। साथ में बलदीवान जी हैं जो चाचा हैं। कुछ लोग वैसे, कुछ इतिहासकार बलदीवान जी के विषय में ऐसा भी कहते हैं कि बलदीवान जी महाराजा छत्रसाल जी के चचेरे भाई थे, पर वास्तविकता यह है कि बलदीवान जी चाचा ही थे। तो चाचा बलदीवान जी भी जाकर के श्री जी का दर्शन करते हैं। और ऐसे समय में, क्योंकि पहले से ही छत्रसाल जी तो तैयार ही थे, अफगान खान ने आक्रमण किया। चारों तरफ से छत्रसाल जी के राज्य को उस समय घेर लिया था। छत्रसाल जी अपने सैनिकों को तैयार करते हैं, सारी सवारियों को तैयार करके श्री जी के पास आते हैं और प्रणाम करते हैं और कहते हैं कि श्री जी साहब युद्ध में जा रहे हैं, तुलनात्मक दृष्टि से देखा जाए तो अफगान खां की सेना के आगे हमारी सेना कुछ भी नहीं, पर आपका आशीर्वाद रहे। ये भी पता नहीं है कि हम वापस आएंगे कि नहीं आएंगे, ये भी हो सकता है कि आखिरी मुलाकात हो, बस आप अपनी कृपा रखिए। श्री जी ने एक रुमाल लेकर छत्रसाल जी के सिर पर रखा और उसके ऊपर अपना हाथ रखा और कहा कि आपकी जो विजय की मनोकामना है वो पूरी होगी। अब महाराजा छत्रसाल जी के जो सेना में लोग थे वे घबरा रहे थे। उस समय अफगान खान की सेना में आठ हजार की फौज थी, जिसमें से तीन हजार तो घुड़सवार थे और छत्रसाल जी की सेना में उस समय कुल मिलाकर के एक हजार सैनिक थे। मतलब एक एक सैनिक को आठ आठ सैनिक से युद्ध करना पड़ता।
तो थोड़े घबराए हुए थे। जब श्री जी ने आशीर्वाद दिया, क्योंकि लोग तो चमत्कार को नमस्कार करने वाले हैं, उन्होंने कहा कि यदि इस युद्ध में हमारी विजय होती है, हमारी जीत होती है, तो हम मानेंगे कि यही परमात्मा है, इनके आशीर्वाद से हम जीते हैं। अब युद्ध भूमि में पहुंचे, सैनिक आपस में भिड़े हैं। महाराजा छत्रसाल जी के सामने अब अफगान खां है। महाराजा छत्रसाल जी के पास जो त, उन्होंने जो तलवार थी, पहले तो छत्रसाल जी ने जो प्रहार किया, अफगान खान ने झुक करके उस प्रहार को बचा लिया। और अब अफगान खान की बारी थी प्रहार करने की, लेकिन उसके हाथ से तलवार ही छूट गई। अब ऐसा तो नहीं होगा कि वो कोई नौसिखिया बच्चा होगा। औरंगजेब ने इतने भरोसे के साथ में अगर भेजा है तो कहीं ना कहीं युद्ध में तो माहिर ही होगा। युद्ध के बीच में हाथ से अपने आप तलवार छूटने का तो कोई मतलब ही नहीं होता है। ये तो श्री जी की एक प्रत्यक्ष कृपा है। ये हम दो प्रकार की मेहर की बात करते हैं ना, प्रत्यक्ष और परोक्ष, जाहिरी और बातिनी। ये यहाँ पर जाहिरी मेहर है। अफगान खां के हाथ से तलवार छूट गई। अब अगले ही पल छत्रसाल जी ने अपनी तलवार अफगान खां के गर्दन पर रख दी। अब वो तुरंत हाथ जोड़ने लग गया। हाथ जोड़ करके माफी मांगी, प्राणों की भीख मांगी और वहां से अपनी जान बचा करके भाग गया। उस युद्ध में जो भी नुकसान हुआ था उसका हर्जाना उसको भरना पड़ा और वहां से चला गया। जब वहां से विजय प्राप्त करके आए तो सब लोगों ने कहा कि ये तो परमात्मा की कृपा के बिना संभव ही नहीं था कि एक हजार सैनिक आठ हजार सैनिक से आठ हजार की सेना से भिड़ जाते और विजय प्राप्त करते। इस तरह से अब लोगों में भी कुछ कुछ विश्वास आना शुरू हुआ। अब महाराजा छत्रसाल जी ने श्री जी से तारतम्य ज्ञान सुनना समझना शुरू किया, क्योंकि अब तक तो चर्चा इत्यादि सुनने का अवसर ही प्राप्त नहीं हुआ। पहचान किए हैं तो केवल उस मुहर से पहचान किए हैं। मुहर से कैसे पहचान किए? क्योंकि नारियल फोड़ने के प्रसंग में एक प्रसंग छूट गया। जब छत्रसाल जी श्री जी के पास में पहुंचते हैं, अपनी मुहर की बात करते हैं कि मैं तो केवल विजयाभिनंद बुद्ध निष्कलंक के वशीभूत हूँ, जिनकी मुहर मैं पिछले बारह सालों से लेकर घूम रहा हूँ। श्री जी जिस बिस्तर पर बैठे हुए थे, विराजमान थे, उन्होंने उस बिस्तर का एक कोना उठाया थोड़े से और कहा कि कुछ ऐसी ही मुहरें तो नहीं है। वहां पर छत्रसाल जी ने देखा कि जैसी मुहर उनके पास थी वैसी वहां पर असंख्य मुहरें थी।
तो उन्हें पहचान हो गई कि ये वही हैं जिनकी मैं प्रतीक्षा कर रहा था। अब भागवत में उन्होंने प्रमाण भी सुना था, ज्ञान दृष्टि से थोड़ी थोड़ी बात सुनी थी, अब ये चमत्कारी लीला देख करके उनको पहचान भी हो गई। लेकिन अब तक तारतम वाणी नहीं सुनी थी, अब श्री जी से उन्होंने तारतम वाणी सुनना शुरू किया, परम धाम का सारा ज्ञान सुना। और उसके बाद छत्रसाल जी कहते हैं, श्री जी साहब अब मुझसे ये लोक व्यवहार का काम नहीं होता है, मतलब मेरे से दुनिया का काम अब नहीं किया जाता, ये राज्य इत्यादि का काम मुझसे नहीं होगा। क्योंकि वैसे तो हम कहते हैं वाणी में कि लगी वाली कछु और न देखे, पिंड ब्रह्मांड वाको हैरी ना है। जिसकी लगन लग जाती है राज्य में, उसको फिर दुनिया की कोई भी चीज़ आकर्षित नहीं कर सकती। छत्रसाल जी की भी अवस्था कुछ ऐसी ही है, पर श्री जी ने ही उन्हें सेवा के लिए तैयार रखा, क्योंकि उनके द्वारा जागनी की बड़ी सेवा होनी है। इंद्रावती जी भी तो कहाँ राज्य का आनंद छोड़ करके करना चाहती थी कुछ भी। वो तो कहती हैं कि मैं तो अपना दे रही, पर तुम ही राखियो जीव, बल दे आप खड़ी करी, कछु कारज अपने पीऊ। यहाँ छत्रसाल जी की भी कुछ ऐसी ही अवस्था है, पर श्री जी ने ही उन्हें समझा करके सेवा के लिए तैयार किया कि तुम राजा बन करके भले ही ना करो, पर यह कि मेरे तरफ से इस सेवा को तुम्हें संभालना है, तुम्हें राजा बन करके ही धर्म की सेवा करनी है। इस तरह से समझा बुझा करके अब श्री जी वहाँ से चलते हैं मऊ से। मऊ से प्रस्थान करके श्री जी पहुँचे हैं पन्ना जी। वहाँ पर मझली रानी थी, छत्रसाल जी की मझली रानी, जिनका नाम है सुशीला। उन्होंने श्री जी के स्वरूप की पहचान की और फिर आकर के हवेली के अंदर रहने वाले और भी लोग थे, परिवार के सदस्य, उन सबको भी पहचान कराई। कहते हैं और सब अंदर की रहे पीछे तिन, जब महाराज आए पहुंचे सबों बातां करी आगे इन। जब महाराजा छत्रसाल जी आए तो सबने श्री जी के प्रति अपने विश्वास की बात की कि किस तरह से हमने श्री जी के स्वरूप की पहचान की, श्री जी के प्रति श्रद्धा भाव व्यक्त किया। महाराजा छत्रसाल जी ने आकर के सुंदर साथ के सामने श्री जी के चरणों में अपना सिर रख दिया। और अब वहां एक ऐसी घटना हुई कि श्री जी जिस समय पहुंच भोजन कर रहे थे, महाराजा छत्रसाल जी उस समय पहुंचते हैं, श्री जी के चरणों में प्रणाम करते हैं और वहीं पर बैठ जाते हैं। भोजन कराने की सेवा भी वो करते हैं साथ में लग करके।
छत्रसाल जी के साथ में चार लोग आए हुए थे, तो श्री जी ने उन्हें प्रसाद दिया। अब जब महाराजा जी ले रहे हैं तो दूसरे लोग भी लेने ही वाले थे, विरोध तो नहीं कर सकते। किसी ने पहचान से ली, किसी ने श्रद्धा से ली होगी, किसी ने मजबूरी में ली होगी, पर सभी ने प्रसाद ग्रहण किया। अब वहां कुछ लोग ऐसे हैं, विशेष रूप से अभी बल्दीवान जी की अवस्था ऐसी, क्योंकि उन्हें अभी श्री जी के स्वरूप की पहचान नहीं है। वो सोचते हैं कि एक महाराज होकर के, महाराज का एक पद है, उस पद की एक गरिमा है, किसी का भी जूठा कैसे खा सकते हैं, ऐसा बल्दीवान जी सोच रहे हैं। पर छत्रसाल जी ये थोड़ी सोच रहे हैं कि ये किसी का भी जूठा खाना है, ये तो प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं और वो प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं परब्रह्म का, जिसके विषय में हम सेवा पूजा में कहते हैं कि ब्रह्मा जी भी इस प्रसाद को पाने के लिए लालायित थे। कोटि जतन ब्रह्मा करि थाके सोजूठन नहीं पाए, सोजूठन धनी सहज कृपा सो पंचम निस दिन पाए। तो छत्रसाल जी ने भी उस प्रसाद को ग्रहण किया। अब कुछ लोगों ने विरोध करना शुरू किया। कहते हैं काहू काहू के दिल में कलयुग आए बैठा, बद फैली दिल में करी जो था सेना में जेठा। छत्रसाल जी की सेना में उस पूरे परिवार में जो जेठा मतलब बड़े थे बलदेवान जी, उन्होंने विरोध करना शुरू कर दिया। छत्रसाल जी के विश्वास को तोड़ने के लिए उन्होंने समझाना बुझाना शुरू किया, लेकिन क्योंकि छत्रसाल जी को तो श्री जी के स्वरूप की पूर्ण पहचान हो चुकी है, इसीलिए कभी भी उनका चित्त श्री जी से हटा ही नहीं। और इतना ही नहीं, छत्रसाल जी के साथ में रहने वाले हिम्मत सिंह, पर्वत सिंह, रूप शाह, नारायण दास जी, अनूप सिंह, दुर्गभान, जगत सिंह, ये सभी राज परिवार के सदस्य थे या फिर सेना के प्रमुख लोग थे। इन सभी लोगों ने श्री जी से तारतम्य लिया, श्री जी के प्रति उन्होंने निष्ठा व्यक्त की, व्यक्त की। अब ये समय था विक्रम संवत 1740 का, जब श्री जी पन्ना जी पहुंचे हुए थे। महाराजा छत्रसाल जी ने श्री जी के स्वरूप की जो पहचान की और जो समर्पण किया, कहते हैं सेवा श्री महाराजे करी, क्यों कहूं इन जुबां से। कि महाराजा छत्रसाल जी ने जो सेवा की उसके विषय में कहाँ तक कहा जाए, वर्णन किया ही नहीं जा सकता है। उन्हें अमीरुल मोमिनीन अर्थात ब्रह्म सृष्टियों में सिरदार क्यों कहा जाता है, इसके कारण यहाँ पर बता रहे हैं। कहते हैं काहू करी ना करसी, ए जब को उपजो इंड, सबकी सेवा शास्त्रों में लिखी है जो ब्रह्मांड।
कि जब से इस सृष्टि की उत्पत्ति हुई है, बहुत सारे ऐसे लोग हुए जिन्होंने अपने अपने गुरुओं की तो सेवा की है और ऐसी सेवा की है कि उनकी बराबरी करने वाला आज तक कोई नहीं था, पर महाराजा छत्रसाल जी के जैसी सेवा उनमें से भी किसी ने नहीं की। हमारे इतिहास में महाभारत आप देख लीजिए या उपनिषद आदि देख लीजिए या फिर कुछ पौराणिक ग्रंथ, बहुत सारे ऐसे शिष्य हुए जिन्होंने अपने गुरुओं की सेवा की। मैं कुछ उदाहरण देना चाहता हूं ताकि हमें महाराजा छत्रसाल जी की सेवा की गरिमा का पता चल सके और उनकी सेवा से हम कुछ सीख सकें। हम पहले उन शिष्यों की सेवा के विषय में सुनते हैं, समझते हैं, और महाराजा छत्रसाल जी की सेवा को तो इनसे भी बड़ी सेवा बताई गई है, और फिर हम अपनी अवस्था देख लेते हैं कि क्या हम उन शिष्यों के बराबर भी सेवा कर पा रहे हैं। एक शिष्य है गुरु भक्ति में प्रसिद्ध, इनका नाम है आरुणि। उनके गुरु का नाम था महर्षि धौम्य। उनके आश्रम में आरुणि शिक्षा प्राप्त कर रहे थे गुरुकुल में। और गुरु जी ने शाम की संध्या के समय में कहा, संध्या मतलब हवन, हवन के समय में गुरु जी ने कहा कि देखो बारिश हो रही है और ये जहां तक लगता है इस वर्ष की अंतिम वर्षा है, तुम जाकर के खेत में देखो कि कहीं मेढ़ टूटी हुई तो नहीं है, क्योंकि यदि मेढ़ टूटी हुई है और वर्षा का पानी चला गया, खेत से बाहर निकल गया, तो फिर साल भर की हमें प्रतीक्षा करनी पड़ेगी और जो फसल हमने बोई है वो फसल बर्बाद हो जाएगी। फिर विद्यार्थियों को भूखे रहना पड़ेगा या फिर भिक्षा की मांगने की आवश्यकता पड़ेगी। आरुणि जी चल दिए और जाकर के देखने लगे कि कहीं मेड़ टूटी तो नहीं। ऐसे देखते देखते एक स्थान पर पहुंचे जहां पर मेड़ कुछ ज्यादा ही टूटी हुई थी और तब तक बारिश भी रुक चुकी थी। उन्होंने क्या किया कि उस मेड़ को बंद करने के लिए पहले तो हाथ से मिट्टी डालना शुरू कर दिया, लेकिन आप में से लगभग सभी ने खेती किसानी का तो काम किया ही है। एक फावड़ा आप मिट्टी भर कर के डालेंगे और दूसरे फावड़े में मिट्टी उठाने लग जाएंगे, इतने में पहले की मिट्टी बह जाती है। इसीलिए जब मेड़ ज़्यादा टूटी हो, आजकल तो वैसे ट्रैक्टर वगैरह है, फिर भी खेत में कहाँ ट्रैक्टर लेके जाएंगे फसल वाले खेत में, तो वहाँ कम से कम तीन चार लोगों को मिलकर के काम करना पड़ता है, या फिर कोई बड़ा सा फट्टा वगैरह डाल करके, ईंट पत्थर वगैरह डाल करके फिर मिट्टी डालनी पड़ती है। ऐसे कुछ उपाय अपनाने पड़ते हैं।
अब आरुणि ने सोचा कि गुरुजी ने आज्ञा दी है मुझे, खेत के पानी को भी नुकसान नहीं करना है, जाने नहीं देना है। उन्होंने क्या किया जानते हैं? वे खुद ही उस खाली जगह पे लेट गए और लेट करके अब पानी को उन्होंने रोक लिया। अब सुबह सुबह भी संध्या होती है, हवन होती है। हवन के बाद सारे विद्यार्थी अपने आचार्य को प्रणाम करने जाते हैं। वहां देखते हैं कि आरुणि तो नहीं है। आचार्य जी ने पूछा आरुणि कहाँ है? अब किसी को पता ही नहीं। तो आचार्य जी को याद आया कि मैंने उसको खेत पे भेजा था और यदि गुरुकुल में नहीं है तो खेत में ही होगा। सभी लोग गए, जाकर के ढूंढने लगे तो वहां पता चला कि एक जगह पे आरुणि लेटे हुए हैं और ठंडी की वजह से बेहोशी की अवस्था में है, बेसुध हैं। तो विद्यार्थी मिल करके उनको उठा के लेके आते हैं, हवन कुंड के पास रखते हैं, गर्मी देते हैं और फिर उनको होश में लाते हैं। बात जब पूछी जाती है तो वो बताते हैं कि गुरुजी की आज्ञा थी तो मैं उस आज्ञा का पालन कर रहा था। ऐसे शिष्य हुए। एक और शिष्य हुए, उनका नाम है उपमन्यु। उपमन्यु के विषय में कहा जाता है कि उनके गुरुजी ने उपमन्यु को कुछ सौ गायें दी और कहा कि इन गायों को लेकर के जंगल में जाना है, जब तक ये गाय 500 नहीं हो जाती तब तक तुम्हें गुरुकुल नहीं आना है, मतलब तुम्हें शिक्षा नहीं मिलेगी। आज यदि मान लीजिए कि कोई विद्यार्थी आए ज्ञानपीठ में पढ़ने के लिए, उनको कह दिया जाए कि आपके लिए ट्रायल है, एक महीने तक आपको केवल सेवा करनी है, कक्षा में नहीं बैठना है, दिन भर सेवा करनी है, इधर उधर नहीं, बस गौशाले में। हो सकता है कि हम पहले दिन करें और दूसरे तीसरे दिन बोले कि ऐसा ज्ञान आप अपने पास रखिए, हमें नहीं चाहिए। उपमन्यु सौ गाय लेकर के गए और अब वन में रहते हैं। हाँ, प्रतिदिन दर्शन के लिए अवश्य आते हैं प्रणाम करने। अब कुछ दिन बाद, क्योंकि गुरुजी तो परीक्षा ही ले रहे थे ना, गुरुजी ने कहा कि उपमन्यु तुम अपना गुजारा कैसे करते हो? उपमन्यु कहते हैं कि गुरुदेव मैं भिक्षा मांगने के लिए जाता हूँ, भिक्षा मांग करके अपना गुजारा करता हूँ। गुरुजी कहते हैं कि देखो, भिक्षा के अन्न पर पहला अधिकार होता है गुरुकुल का, इसीलिए तुम्हें भिक्षा में मांगी गए अन्न को सबसे पहले गुरुकुल आके समर्पण करना चाहिए कि नहीं चाहिए? उपमन्यु ने कहा जो आज्ञा गुरुदेव। भिक्षा मांगने जाते थे और फिर ला करके गुरुजी के चरणों में रखते थे। दस पंद्रह दिन के बाद देखा तब भी उपमन्यु वैसे ही है, स्वस्थ।
तो गुरुजी ने पूछा कि अब तुम अपना गुजारा कैसे करते हो? वो इतना सीधा व्यक्ति, उसने कहा कि गुरुदेव मैं पहली बार भिक्षा माँगता हूँ, आपको ला के देता हूँ, दोबारा भिक्षा मांगने जाता हूँ, क्योंकि पहला अधिकार गुरु का है ना, दोबारा मांगने गए वो तो मेरा ही। तो गुरुजी ने कहा कि देखो, व्यक्ति को एक ही बार भिक्षा मांगनी चाहिए, क्योंकि तुम दोबारा भिक्षा मांगने जाओगे तो तुम किसी और विद्यार्थी की भिक्षा का अधिकार छीन रहे हो, ये तुम्हें अधिकार नहीं है। उपमन्यु ने कहा जो आज्ञा। फिर कुछ दिन बाद देखते हैं अभी भी उपमन्यु स्वस्थ है। गुरुदेव ने पूछा कि अब तुम क्या खा करके अपना गुजारा करते हो? उपमन्यु कहता है कि मैं तो गायों का दूध पी लेता हूँ। गुरुदेव ने कहा कि उपमन्यु, दूध पर पहला अधिकार होता है बछड़ों का, तुम्हें दूध नहीं पीना चाहिए। उसने कहा जो आज्ञा। कुछ दिन के बाद देखते हैं अभी भी उपमन्यु स्वस्थ ही है। पूछा कि अब तुम अपना गुजारा कैसे कर रहे हो? तो उपमन्यु ने कहा कि जब बछड़े दूध पी रहे होते हैं तो उनके बगल में से झाग जो निकलती है मैं उसको चाट लेता हूँ, उससे मेरा गुजारा हो जाता है, क्योंकि सौ गाय थी। गुरुदेव ने कहा देखो, गाय के जो बछड़े होते हैं वो बहुत मासूम होते हैं, दयालु होते हैं, तुम्हें भूखा देख करके वो जानबूझ कर ज्यादा झाग गिरा देते हैं, जिस वजह से बछड़े कमजोर पड़ जाएँगे, इसलिए तुम्हें झाग भी नहीं लेना है। उपमन्यु ने कहा जो आज्ञा गुरुदेव। अब क्या हुआ, दूध भी नहीं पी सकते, झाग भी नहीं खा सकते, चाट सकते, अन्न भी ग्रहण नहीं कर सकते। अब भूख सता रही है और एक दिन भूख के मारे उन्होंने कुछ पत्ते की पे-, एक पेड़ के तोड़कर खा लिए। उनको पता नहीं था कि ये कौन सा पेड़ है, और वो पेड़ था आक का। आक के पत्ते उन्होंने खा लिए थे और आक का पत्ता बहुत गर्म होता है। वैसे आक का पत्ता जॉन्डिस की एक बहुत ही अच्छी दवाई है। किसी को भी जॉन्डिस हो, हेपेटाइटिस बी हो, तो आक के छोटे से जो नए पत्ते आ रहे होते हैं उसको दूध के द्वारा जो मावा बनाया जाता है, दो चम्मच मावे के साथ में सुबह खाली पेट दे दीजिए और तीन घंटे तक कुछ मत दीजिए, पानी भी मत पिलाइए। ऐसे दो बार कीजिए, आज एक दिन दिया, कल एक दिन का गैप रख के परसों दे दिए, दो बार में हेपेटाइटिस बी तक ठीक हो जाता है। पर गर्म होता है इसलिए मावे के साथ खिलाया जाता है ताकि उसकी गर्मी को काट सके। अब उन्होंने तो खाली पेट खाया, इसलिए पेट में जो गर्मी थी अब उसके असर से आंखों की रोशनी चली गई, अब वो हो गए अंधे।
अब आंखें है पर दिखाई नहीं पड़ रही, रोशनी चली गई, बछड़ों के पीछे पीछे वो चल रहे हैं, लेकिन एक जगह पर एक सूखा कुआं था, उस कुएं में वो गिर गए। अब रोज प्रणाम करने जाते थे, इसीलिए गुरुजी ने सोचा कि आज उपमन्यु प्रणाम करने नहीं आया, क्या बात है। एक बार के लिए तो मन में गुरुजी ने भी सोचा कि भाग तो नहीं गया, मैंने इतनी कठोरता का व्यवहार किया, इतना टॉर्चर किया, उसको भाग तो नहीं गया। फिर सोचते हैं कि वो भागने वालों में से तो नहीं है, क्योंकि भागना होता तो कब का भाग जाता, पहली बार थोड़ी कर रहे थे। तो उनको लगा कि जरूर कुछ हुआ है। वे अपने शिष्यों को लेकर के वन में चले गए। वन में जाकर आवाज़ लगाने लग गए। अब उपमन्यु भी प्रतीक्षा कर रहा था कि कोई ना कोई तो आएगा। तो जैसे ही उसने आवाज़ सुनी गुरुदेव और अपने मित्रों की, उनके शिष्यों की, तो उसने भी कुएं से आवाज़ लगाई कि गुरुदेव मैं यहाँ कुएं में गिर गया हूँ। अब गुरुदेव ने दो वैद्यों को बुलाया, जिनको देवताओं का वैद्य कहा जाता है, अश्विनी कुमार। उन्होंने कुछ ऐसी औषधि बनाई मालपुए में और तैयार किया कि उन उस औषधि को खा करके उपमन्यु की आंखें ठीक हो जाती। अब दोनों वैद्यों ने दवाई तो दे दी, पर उपमन्यु ने कहा कि मेरे गुरुदेव की आज्ञा नहीं है, मैं उनकी आज्ञा के बिना नहीं खा सकता कुछ भी। तो उन दोनों ने भी, क्योंकि ये तो परीक्षा चल रही थी, तो उन दोनों वैद्यों ने कहा कि देखो, आपके गुरुदेव भी जब विद्यार्थी जीवन में गुरुकुल आए थे तो उनके साथ भी ऐसा ही हुआ था, उनके गुरुदेव ने भी ऐसा ही काम दिया था, उनकी भी आंखों की रोशनी चली गई थी और उनको भी हमने दवाई दी थी, पर उन्होंने तो खा ली थी दवाई। तो कहते हैं कि नहीं, गुरु जो करता है वो हमें नहीं करना है, गुरु जो कहता है उसका हमें पालन करना है। अब गुरुदेव तो वहीं पास में थे, सुन रहे थे सब। उन्होंने उपमन्यु को कहा कि पुत्र, ये औषधि तुम ग्रहण कर लो, मैंने तुम्हारी जो परीक्षा ली थी उस परीक्षा में तुम सफल हुए हो, और मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि तुम्हें विधिवत अध्ययन किए बिना, जैसे गुरुकुल में और लोग पढ़ते हैं उनसे, उनके जैसा अध्ययन किए बिना भी ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होगी, आत्मज्ञान की प्राप्ति होगी। इस तरह से उन्होंने आशीर्वाद दिया। अब उनका नाम भी इतिहास में दर्ज हो गया और वो बहुत बड़े ज्ञानी भी हुए, केवल गुरु की भक्ति के कारण से। वो ऐसे निर्देश देते गए क्योंकि वो पात्र थे ना।
और बहुत कम समय में उन्होंने वेद उपनिषद आदि को सीखा। ऐसे अनेकों उदाहरण हैं। यदि उन शिष्यों के ही उदाहरण को सुनना है, जानना है, हम एकलव्य के विषय में भी बात करते हैं कि एकलव्य ऐसे शिष्य हुए कि अपने गुरु को अंगूठा काट करके दे दिया। मर्यादा पुरुषोत्तम राम भी ऐसे शिष्य हुए कि जिन्होंने अपने गुरु की आज्ञा का पालन किया। तो ऐसे बहुत सारे गुरु शिष्य के संबंध में प्रसंग हैं, पर यहाँ क्या कह रहे हैं कि शास्त्रों में तो बातें लिखी हुई है, उदाहरण दिए गए हैं, पर महाराजा छत्रसाल जी के जैसी सेवा किसी ने भी नहीं की। क्यों? क्या कहते हैं कि जैसे जिन पगले भरे तैसा ही लिखा तिन, इन हिसाब कर देखियो खास गिरोह मोमिन। सेवा तो सबने की, पर किसकी सेवा की जा रही है इस पर भी तो निर्भर करता है ना उसकी महत्ता। बाकी सभी लोगों ने किसी न किसी गुरु की सेवा की है शिष्य के भाव से। छत्रसाल जी ने श्री जी के स्वरूप की पहचान करके, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के रूप में पहचान करके सेवा की। इससे उनकी महत्ता सर्वोपरि हो जाती है, उनकी सेवा की महत्ता सर्वोपरि हो जाती है। इन शिष्यों ने भी बहुत सारी परीक्षाएं तो दी, पर छत्रसाल जी ने तो स्वयं को ही दे दिया, केवल परीक्षा नहीं दी, अपना सर्वस्व समर्पित कर दिया। इसलिए उनके जैसी सेवा आज तक न किसी ने की थी और न भविष्य में कोई कर सकता है। अब हम अपनी तुलना करके देख सकते हैं। अभी तो आगे की पूरी बीतक में यहाँ से शुरू होकर के अष्टप्रहर की लीला हम सुनेंगे। अष्टप्रहर की लीला में सुबह के छः से नौ, नौ से बारह, बारह से तीन, शाम के तीन से छः, फिर छः से नौ, नौ से बारह, बारह से तीन, सात प्रहर तक महाराजा छत्रसाल जी हर सेवा में कहीं ना कहीं उपस्थित होते हैं। केवल आठवें प्रहर में नाम नहीं आया है, उसके साथ में वो अपना राज्य भी संभालते हैं, अपनी आत्मा का भी कार्य करते हैं। इसलिए उनकी महत्ता सर्वोपरि। केवल राजा थे इसलिए नहीं, उनकी रहने की वजह से। अब आगे किस तरह से महाराजा छत्रसाल जी ने श्री जी के स्वरूप की पहचान करने के बाद सेवा की, कैसे चोपड़े की हवेली में श्री जी साहब को उन्होंने पधराया, किस तरह से उनकी रानी ने श्री जी के चलने के रास्ते पर अपनी साड़ी का पावड़ा बिछाया, महाराजा छत्रसाल जी ने कैसे अपनी पगड़ी का, अपने पाग का पावड़ा बिछाया, कैसे उन्होंने श्री जी की समस्त सुंदर साथ के बीच में रख करके आरती की और उनको अक्षरातीत के रूप में पहचाना। कैसे महाराजा छत्रसाल जी के चाचा बलदीवान जी ने श्री जी की परीक्षा लेने के लिए उस समय के बड़े बड़े विद्वानों को शास्त्रार्थ के लिए चुनौती दिया और श्री जी की कृपा से वो वे सब परास्त होकर के गए। ये सारी बीतक हम सुनेंगे कल, और साथ में ये भी सुनेंगे कि किस तरह से पन्ना जी की धरती हीरा उगलने लगती है। आज भी तो पन्ना में हीरा की प्राप्ति होती है, उस समय तो ऐसे खोदना नहीं पड़ता था, खुदाई नहीं करनी पड़ती थी, ऐसे ही अनायास ही प्राप्त हो जाते थे। किस तरह से ये सब संभव हुआ, ये सारी बीतक सुनेंगे हम कल। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराई। जैसे जिन पगले भरे तैसा ही लिखा तिन, इन हिसाब कर देखियो खास गिरोह मोमीन, खास गिरोह मोमीन। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।